अध्या में भगवान राम के नाम पर विश्विद्याले बनने की बात हुई तो वहां के महंतों ने तमाम संतों ने इसका स्वागत किया और अब उसके आगे मांग बढ़ रही है कि जो ये भगवान राम से जुड़ी हुए तमाम गरंथ है या फिर राम चरित मानस है उसको राश्ट्री गरंथ के रूप में भी शामिल किया है हमाँ साथ महन परम हंस दास जी है उनसे बात करते हैं ये बताइए एक तो विश्विद्याले बनने की बात हो गई अब आगे आप लोगों का क्या विचार है देखिए ऐसा है ये बहुत ही सराहनी कारी हुआ है चुकि म हगवान स्री राम के चैरीत से उसका समगत दर्सन मिलता है तो इसके लिए जो स्री राम विश्विद्याले की घोषणा भारती जंता पार्टी के यहां के उप मुख्य मंत्री दिने सर्मा ने अध्या में जाके किया है इसके लिए हम धरमाचारी बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और साथ-साथ है हम लोग उनसे यह मांग कर रहे हैं बिजेपी गॉर्मेंट से से इंटल गॉर्मेंट से भी स्टेट गॉर्मेंट से कि राम चरित मानस को राष्टी गरंथ घोषित किया जाए और विविद पार्ठी कर्मों में अनिवार किया जाए क्योंकि तो उसके लिए पुनह भारती संस्कृती को परतिष्टित करने के लिए आवश्यक है कि लोग अनुसासित हो लोग मर्यादित हो भारती संस्कृती का रूप लोगों का आचरण हो उसके लिए जब राम चरित मानस पार्ठी कर्म में समलित हो जाएगा अलग से किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वालग से जो है तो रामायन पढ़े गीता पढ़े भागवत पढ़े तो इसलिए हम जो है तो ये भी माग करना चाहते हैं कि रामचरित मानस राष्टी ग्रंत घोसित किया जाए और साथ ही साथ में देखिए ये जो जनसंख्या जो है बढ़ रही है इस समय देश में मुस्लिम आवादी कैंसर की तरह बढ़ती जा रही है इसलिए पापुलेशन कंट्रोल बिल और कामन सिबिल कोड दो कानून जितना जल्दी बन जाए देश के लिए उतना ही जो है तो अच्छा रहेगा नहीं तो ये जो बेरुजगारी बढ़ती जा रही ह है ये सबके हित में है ऐसा नहीं है जन संख्यान यंत्रन कानून और समान नागरी संगिता एक देश एक कानून होना चाहिए अगर ये दो लागू हो गया तो देश बच जाएगा नहीं तो जिस तरह से बिरुजगारी बढ़ रही है आने वाला जो समय होगा बहुत भीशन होगा इसलिए उम्मीद करते हैं आदरी पधान मंतरी नरंद मोदी जी ने देशित में बहुत बड़े-बड़े काम किया है चाहे आर्टिकल सेवंटी थार्टी फाइवे चाहिटी पल तलाग रहा हो राम मंदीज का निर्मार चला है तमाम कार उसी में जितना जल्दी हो सक है और यह भी सत्य है जिस दिना पाप्लेशन कंट्रोल विल और यू डबल सी आ जाएगा उस दिना और सारी चर्चा छोड़के बीपक्ष का काम है चाहे देखिए साहिन बाग क्या था सी डबल एक को रोकने के लिए जो है साहिन बाग में नाटक शुरू हुआ अब जब किसानों से मतलम नहीं यह सिर्फ यह है विदेशी ताकतों के यह जो है यह किसिर्फ मोहरा है इनका काम है सरकार को रोकना किसी तरह से राम चर्च मानस और यह जो पॉपलेशन कंट्रोल अली बात है इसको ले कर कि आपके सरकार से आप महत्मा लोग या कोई ग्रूप अपील करेगा कोई दिशान्द देश्द निकले देखे मैं जगद गुरु आचायर परमान से आज ही मैं यहां जो है तो उप मुख्य मंत्री दिने सर्मा से मिल रहा हूं इसके बाद मैं ग्री मंत्री शियमी साजी से मिलूगा अधरणी पधान मंत्री नेरंद मोदी जी से मि मुगलों काचरण आकरांताओं काचरण फिर अकबर महान नहीं होगा फिर प्रभु सिराम के आदर्सों पर चलेंगे इसलिए इसको ले करके हम लोग गंभीर हैं और मैं तो आज जो है तो चलके आ भी गया हूँ यहां तो यह स्वामी परमहसदास जी हैं जो बता रहे हैं कि किस तरह से वो रामस्जित मानस को धार्मिक गरंथ के रूप में राश्ट्री गरंथ के रूप में शामिल कराने की कोशिश कर रहे हैं और साथे साथ उन्होंने मुस्लिम आबादी को लेकर भी सवाल उठाया जब तक की जनसंख्या कंट्रोल नहीं होगा तब तक यह सारी समस्यां दूर नहीं होगी क्याना मैं नीरज कुमार के साथ शिवेंद्र श्रिवास्तो लखनव